बाजपा की उत्तरप्रदेश में सरकार बनते ही मुख्यमंत्री योगी आदित्तेनाग ने कानून विवस्ता को चुछ दुरूस्त करने के लिए पुलीस को अपना काम करने की बात गही थी शायद यही बात पांच माँ बाद भी भाजपा के सयोगी दल अपना दल से शौरतगर विधायक अमर सिंग को समझ नहीं आई है और ये विधायक बकाईदा लेटर लिक्तर शिपाहियों की च्रांसफर पोस्टिंग को लेकर पुलीस अधिक्षक को लिस्ट सौपते हैं वाइरल हुए इस लिस जनता ने जिम्यदारी दिया है कि अगर कहीं से कोई ब्रवस्था में कमी है कहीं किसी किशकोई शिकायत है चैवो थाने का करमचारी हो पैरसील का हो अत्मा बलाक का हो अगर जन्मानस में हमारे विधानसभा में शिकायत आती है और हम जनता के पहरेदारी के लिए बचन पूछ रहें अभी यह सही है कि हमारे थाने चेत्र में कुछ लोग काफी दुम से थे यह सुनने में भी आया था कि यह लोग कहीं कहीं 5-5 साल से 4-4 साल से लोग तैनात है जो थाने में जबावार है और जब नया ऐसो कोई जाता है तो उसको पुराने सिपाही पकड़के अ कि देखनेवाले देखनेवाले जिम्मेदार साथी को मैंने का ति जो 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 गरवन हों उनकी सूची बना करके एक शपी को प्राशित करा दीजिए open package अंट्र family घ्र तो मैंने किया है लेकिन हमारे चेटर के कामां के प्रहरे विरान सभा के प्रभारी का वह至फ शिकायत र बुल लगी आप लिए तकि उसको याद रहा है कि इनको खटाना बहुत जरूरी है तो पहली बार देखने में और सुनने में मिल रहा है कि अब एक विधायक जो है बाकाइदा लेटर पैट पे सिपाही और दरोगा का नाम लिख करके दे रहा कि कौन सिपाही कौन दरोगा कहां रहेगा जबकि इन्नों को अपने विकास कार्यों से मतलब रखना चाहे विकास कहां होना है विकास कैसे होना उसके ध्यान देना चाहे और transfer posting का काम तो विभागा भक्ष का है, कहां करना है, इस सब देख करके, कि सरकार में अब विधायिक जो है, दिकायों के transfer posting के भी लिस्ट जारी कर रहे हैं, हम लोगं के तो समझ में नहीं आ रहा है कि ये लोग क्या करना चाहए रहे हैं? झाल